हेलो फ्रेंड्स, मैं अंजना मुजफ्फरपुर बिहार से आपका स्वागत करती हूँ और मैं बोल रही हूँ ANJANA'S LIFESTYLE से। फ्रेंड्स, ये साग का मैं बीज नहीं डाली और देखिए मिट्टी बना के छोड़ी थी और देखिए कितने सारे इसमें साग निकल गए। और मैं अपने गार्डन का थोड़ा सा लुक चेंज की हूँ। पॉट्स कभी भी एक जगह नहीं रखना चाहिए, थोड़े से बदल बदल के रखने से छत पे अच्छा होता है, जो हमारे गार्डन के भी लुक चेंज हो जाते हैं। और जिस जगह पे हमारा रखा हुआ है पॉट्स, उस जगह हवा नहीं लगती है, धूप नहीं जाते हैं छत पे, तो चेंज हो जाता है। तो फिर जिस जगह पॉट रखा हुआ है उस जगह धूप लग जाता है। तो जब भी छत पे गार्डनिंग करें तो थोड़े से अपने पॉट्स के लुक चेंज कर लिया करें। और देखिए ये मेरा लगता है सूख गया। और सीजन की ये मेरी लास्ट हार्वेस्टिंग घिया की है। अब हमारे सारे घिया सूख गए हैं और जो एक दो बचे हुए हैं उसमें छोटे-छोटे से घिया लगे हुए हैं। तो अब लास्ट हार्वेस्टिंग ही है। और देखिए इसको गिलहरी खा गई रात में, तो इसको भी काट के हटा दे रहे हैं। अभी भी दो चार छोटे-छोटे से हैं, पर अब नए नहीं निकल रहे हैं इसमें। दो चार कुंदरू भी लगे हुए हैं। हार्वेस्टिंग अब धीमी पड़ गई है, अब उतनी हार्वेस्टिंग नहीं हो रही है क्योंकि अभी पौधे ही नहीं है। हमारे लौकी के पौधे थे वो भी हम लोग यहाँ एक सप्ताह से नहीं थे, उसमें पानी के बगैर वो मेरा सूख गया। और जो ही है वो उसी का हार्वेस्टिंग कर ले रही हूँ। तो अब बहुत सारे चीज़ों का बीज डाल ले रही हूँ, जैसे मिर्ची का बीज भी डा-, डालना है मुझे आज। और मैं गांव गई थी तो परवल लेके भी आई हूँ। परवल के बेल होते हैं तो उनको भी दिखाऊंगी मैं कैसे लगाई हूँ। वहाँ से बहुत सारे परवल लेके आए हैं, मेल और फीमेल। फ्रेंड्स, परवल का हमेशा मेल और फीमेल प्लांट्स अलग-अलग होते हैं। अगर हम मेल लगा लेते हैं, सारे मेल हो जाएंगे तो हमारे परवल नहीं आएंगे, और सारे फीमेल भी हो जाएंगे तो हमारे परवल नहीं आएंगे। तो मेल और फीमेल दोनों मिला के परवल में लगाना होता है। मेल और फीमेल दोनों का प्लांट अलग-अलग होता है। तो हम आज दोनों लेके अपने गांव से आए हैं। और देखिए यहाँ लगाई हूँ सेम के पौधे, वो भी निकल गए हैं। और मेरे करी पत्ते भी अब घने हो गए, कटिंग किए तो घने हो गए अब। और देखिए ये हमारे परवल के बेल लेके आए हैं।
वो परवल वाले ऐसे ही गोल गोल राउंड कर कर के घुमा के दिए हैं और बंडल बाँध बाँध के इसमें मेल और फीमेल दोनों रखे हुए हैं। तो देखिए कैसे राउंड राउंड में घुमा हुआ है और ऐसे ही हम लगा देंगे। जैसे हम कुंदरू की कटिंग भी बताए हैं, जैसे कुंदरू की कटिंग लगाते हैं वैसे ही हम परवल की बेल भी लगाते हैं। और इसका भी वही सिस्टम, जो थोड़े से नोट्स अंदर मिट्टी के अंदर जाने चाहिए और कुछ नोट्स मिट्टी के ऊपर आने चाहिए। और देखिए मैं लगा रही हूँ, अगर लगेगा तो मैं फिर आगे दिखाऊंगी जो मेरा ये लगा कि नहीं। मैं पहली बार लगा रही हूँ, वैसे मैं नर्सरी से भी लेके लगाऊंगी, क्योंकि नर्सरी वाले जो देते हैं वो तो पौधा लगे हुए रहते हैं तो उसको लगाने में बहुत दिक्कत नहीं होती है। लेकिन मैं ट्राई करने के लिए लेके आई हूँ जो लगता है या नहीं। थोड़े से और मिट्टी गहरे होंगे। और थोड़े से आज मिर्च के भी बीज डाल दे रहे हैं। ये हमारे काले वाले मिर्च हैं, तो मिर्च का भी बीज डाल दे रहे हैं। एक सप्ताह से नहीं रहने के बाद थोड़े से गार्डनिंग मेरे पीछे वो पड़ गए हैं, जो कुछ लगे हुए भी थी वो, वो सूख गया है और नए कोई प्लांट्स नहीं है। फ्रेंड्स, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे, मेरी मेहनत अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और एक छोटा सा कमेंट्स कर दीजिएगा। आपका एक छोटा सा कमेंट्स हमारा हौसला बढ़ाता है। और देखिए मिर्च हम डाल दिए और इसके ऊपर थोड़े से एक इंच मिट्टी का लेयर हम दे देंगे। छोटे बीज हैं तो ज़्यादा मिट्टी ऊपर से नहीं डालेंगे और पानी दे देते हैं। मिट्टी हमेशा मॉइस्ट रहना चाहिए, ज़्यादा भींगी मिट्टी भी नहीं होनी चाहिए। ज़्यादा गीली मिट्टी रहेगी तो हमारा जो बीज है सड़ जाएगा। थैंक यू, फिर मिलूँगी अगले वीडियो में और आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा।